नमस्कार केंदिरिय कानून मंत्री बाइक केरन डिजु जी राज मंत्री स्री S.P.C. बगेल जी बैटक में शामील तमाम राज्यों के कानून मंत्री सचीव इस अहम कॉन्फरेंस में उपस्तित अन्य महानुभाओ देवी और सजनो देश के और सभी राज्यों के कानून मंत्री और सचीवों की अहम बैटक Statue of Unity की भवेता के बीच हो रही है आज जब देश आज हदी का अमृत महोत्सों मना रहा है तब लोग हित को लेकर सरदार पटेल की प्रेणा हमें सही दिशा में भी ले जाएगी और हमें लक्स तक पहुँचाएगी भी साथियों हर समाज में उस काल के अनुकुल न्याय व्यवस्ता और विभिन्य प्रक्रियाएं परंपराएं विक्सिद होती रही है स्वस्त समाज के लिए आत्मविश्वास से भरे समाज के लिए देश के विकास के लिए भरोसे मन और त्वरीत न्याय व्यवस्ता बहुत ही आवशक है जब न्याय मिलते हुए दिखता है तो सम्वेधानिक संस्थाओं के प्रती देश वास्यों का भरोसा मजबूत होता है और जब न्याय मिलता है तो देश के सावान्य मानवी का आत्मविश्वाद भी उतना ही बढ़ता है इसलिए देश की कानून व्यवस्ता को निरंतर बहतर बनाने के लिए इस तरह के आयोजन बहत अहम है साथियों भारत के समाज की विकास यात्रा हजारों वर्षों की है तमाम चुनवतियों के बावजूद भारती समाज ने निरंतर प्रगति की है निरंतरता बनाए रखी है हमारे समाज में नैतिक ताके प्रति आहग्रः और सांस्कृतिक परंपराए बहुत सम्रुद्ध है हमारे समाज की सबसे बड़ी विशेस्ता ये है कि वो प्रगति के पर बढ़ते हुए खुद में आंतरिक सुधार भी करता चलता है हमारा समाज अप्रासंगीक हो चुके काईदे, कानूनों, कुरुतियों, रिवाजों उसको हटा देता है, भैक देता है वरना हमने ये भी देखा है कि कोई भी परंपरा हो जब वो रूडी बन जाती है तो समाज पर वो एक बोज बन जाती है और समाज इस बोजते तले दब जाता है इसलिए हर व्यवस्ता में निरंतर सुधार एक अवपरिहार्य आवशक्ता होती है आपने सुना होगा मैं अक्सर कहता हूँ कि देश के लोगों को सरकार का अभाव भी नहीं लगना चाहिए और देश के लोगों को सरकार का दबाव भी मैसुस नहीं होना चाहिए सरकार का दबाव जीन्द भी बातु से बनता है उसमें अनावश्यक कानूनों की भी बहुत बड़ी भूमिका रही है बिते आठ वर्षों में भारत के नागरिकों से सरकार का दबाव हटाने पर हमारा विशेश जोड रहा है आप भी जानते हैं कि देश ने डेड़ हजार से ज़्यादा पुराने और अपरासंगे कानूनों को रद कर दिया है इने मैंसे अनेक कानून तो गुलामी के समय से चले आ रहे है इनोवेशन और इज अब लिविंग के रास्ते से कानूनी अर्चनों को हटाने के लिए 32,000 से ज़्यादा कम्प्लाइंसीज भी कम किये गए है ये बदलाव जनता की सुविधा के लिए है और समय के हिसाब से भी बहुत जरूरी है हम जानते हैं कि गुलामी के समय के कई पुराने कानून अब भी राज्यों में भी चल रहे है आज हादी के इस अमरित काल में गुलामी के समय से चली आ रहे कानूनों को समाप्त करके नए कानून आज की तारीक के हिसाब से बनाए जाना जरूरी है मेरा आपसे आग रहे हैं कि इस conference में इस तरह के कानूनों की समाप्ति का रास्ता बनाने पर जुरूर विचार होना चाहिए इसके अलावा राज्यों के जो मौजुदा कानून है उनकी समिक्षा भी बहुत मदरगार साबित होगी इस समिक्षा के focus में ease of living भी हो और ease of justice भी हो साथियो न्याय में देरी एक ऐसा विशा है जो भारत के नागरिकों की सबसे बड़ी चुनोतियों में से एक है हमारी न्याय पालिका इस दिशा में काफी गंबिरता से काम कर रही है अब अमरुत काल में हमें मिलकर इस समस्या का समाधान करना होगा बहुत सारे प्रयासों में एक विकल्प alternate dispute resolution का भी है जिसे राज्य सरकार के स्थर पर बढ़ावा दिया जा सकता है भारत के गामों में इस तरह का mechanism बहुत पहले से काम करता रहा है वो अपना तरीका होगा अपनी व्यवस्ता है हो लेकिन सोच यह है हमें राज्यों में लोकल लिवल पर इस व्यवस्ता को समझना होगा इसे कैसे लीगल सिस्टिम का हिस्सा बनाए जा सकता है इस पर काम करना होगा मुझे आध है जब मैं गुजरात का मुख्यमंत्री था तो हमने इविनिंग कॉर्ट की शुरुवात की थी और देश में पहली इविनिंग कॉर्ट की वहाँ शुरुवात हुई इविनिंग कॉर्ट में जादा तर ऐसे मामले आते थे जो धाराओं के लिहाँ से बहुत कम गंबीर होते थे लोग भी दिन भर अपना काम काज निपट करके इन कॉर्ट में आकर नियाईग प्रक्रियाव को पुरा करते थे इससे उनका समय भी बचता था और मामले की सुनवाई भी तेजी से होती थी इविनिंग कॉर्ट की वेज़े से गुजरात में बीते वरसों में नव लाट से जादा केसों को सुल जाया गया है हमने देखा हैं कि देश में त्वरीत नयाय का एक और माध्यम लोग अदालते भी बनी हैं कई राज्यों में इसे लेकर बहुत अच्छा काम भी हुआ है लोग अदालतों के माध्यम से देश में बीते वरसों में लाखों केसों को सुल जाया गया है इनसे अदालतों का बोज़ भी बहुत कम हुआ है और खास तोर पर गाउं में रहने वाले लोगों को गरीबों को नयाय मिलना भी बहुत आसान हुआ है साथियों आप में ज्यादा लोगों के पास संसद ये कार्यमंत्रा लेका भी दाई तो होता है यानि आप सभी कानून बनने की प्रक्रिया से भी काफी करिब से गुजरते हैं मकसद कितना ही अच्छा हो लेकिन अगर कानून में ही ब्रह्म होगा स्पस्त का अभाव होगा तो इसका बहुत बड़ा खामियाजा बविश में सामान्य नागरिकों को उठाना पड़ता है कानून की क्लिष्टता उसकी भाषा ऐसी होती है और उसकी वज़े से कंप्लेक्सिटी की वज़े से सामान्य नागरिकों को बहुत सारा धन खर्च करके न्याय प्राप्त करने के लिए इधर उदर दोणदा पड़ता है इसलिए कानून जब सामान्य मान्य की समझ में आता है उसका प्रभावी कुछ और होता है इसलिए कुछ देशों में जब संसद या विधान सभाई में कानून का निर्मान होता है तो दो तरह से उसकी तैयरी की जाती है एक है कानून की परी भाषा में टेक्निकल सब्दों का उप्योग करते हुए उसकी विस्तृत व्याच्छा करना और दूसरा उस भाषा में कानून को लिखना और जो लोग भाषा में लिखना उस देश के सामाने मानवी को समझ आए उस रुप में लिखना मुल्क कानून के स्पिरिट को ध्यान में रखते हुई लिखना इसलिए कानून बनाते समय हमारा फोकस होना चाहिए कि गरीब से गरीब भी नए बनने वाले कानून को अच्छी तरह समझ पाए कुछ देश में ऐसा भी प्रावधान होता है कि कानून के निर्मान के समय ही ये तैक कर दिया जाता है कि वो कानून कब तक प्रभावी रहेगा यानि एक तरह से कानून के निर्मान के समय ही उसकी उमर उसके एक्सपारी डिक तैकर दी जाती है ये कानून पांच साल के लिए है ये कानून दस साल के लिए तैकर लिया जाता है जब वो तारीक आती है तो उस कानून की नई परिस्तितियों में फिर से समिक्षा होती है भारत में भी हमें इसी भावना को लेकर आगे बढ़ता है इज अब जश्टिस के लिए कानूनी ववस्ता में स्थानिय भाषा के भी बहुत बड़ी भूमिका है मैं हमारी न्याय पालिका के सामने भी इस विशे को लगाता रूठाता रहा हूँ इस दिशा में देश कई बड़े प्रयाद भी कर रहा है किसी भी नागरी के लिए कानून की भाषा बाधान न बने हर राज्य इसके लिए भी काम करे इसके लिए हमें लोजिस्टिक्स और इंफ्रास्ट्रक्टर का सपोर्ड भी चाहिए होगा और युवाओं के लिए मात्रू भाषा में अकडेमिक एको सिस्टिम भी बनाना होगा लौ से जुड़े कोर्सिस मात्रू भाषा में हो हमारे कानून सहज सरल भाषा में लिखे जाए हाई कोर्स और सुप्रिम कोर्ड के महत्वपुन केसे इसकी डिजिटल ड्राइबरेरी स्थानिय भाषा में हो इसके लिए हमें काम करना होगा इससे सामान्य मानवी में कानून को लेकर जानकारी भी बढ़ेगी और भारी भरकम कानूनी शब्दों का डर भी कप होगा साथियों जब न्याय ववस्ता समाज के साथ साथ विस्तार लेती है आधुनिक्ता को अंगीकार करने की स्वाभवी प्रवती उसमें होती ही है तो समाज में जो बड़लाव आते हैं वो न्याए ववस्ता में भी दिखते हैं टेकनलोजी किस तरह से आज न्याए ववस्ता का भी अभिन अंग बन गई है इससे हमने कोरोना काल में भी देखा है आज देश में इकॉर्स मिशन तेजी से आगे बढ़ रहा है वर्चुल हीरिंग और वर्चुल पेशी जैसी व्यवस्ताएं अब हमारे लीगल सिस्टिम का हिस्षा बन रही है इसके अलावा केश की इफाइलिंग को भी बढ़ावा दिया जा रहा है अब देश में फाइव जी के आने से इन व्यवस्ताओं में और भी तेजी आएगी और बहुत बड़े बड़ाव इसके करण अंतर नहीं है होने ही वाले है इसलिए हर एक राज्य को इसे ध्यान में रखते हुए अपनी व्यवस्ताओं को अपडेट और अपग्रेड करना ही पड़ेगा हमारी लीगल एजुकेशन को टेकनोलोजी के हिसाब से तैयार करना भी हमारी एक महतवपूर्ण लक्ष होना चाहिए साथियों समर्त राष्ट और समर्त समाज के लिए समवेदंसिल न्याय व्यवस्ता एक अनिवाद ये शर्त होती है इसलिए मैं हाई कोड के मुख्य न्याय दिस हो कि सही उत्त बैठक में अंडर ट्राइल का विशे उठाया था हूँ मेरा आप सबसे आगरा है कि केसों के स्पीडी ट्राइल के लिए राज्य सरकार द्वारा जो कुछ किया जा सकता है वो जुरूर करे विचारा धिन केदियों को लेकर भी राज्य सरकारे पूरे मानविय दरश्टिकोंड के साथ काम करें ताकि हमारी न्याय ववस्ता एक मानविय आदर के साथ आगे बढ़े साथियो हमारे देश की न्याय ववस्ता के लिए संबिधान ही सुप्रिम है इसी संबिधान की कोक से न्याय पाली का विधाई का और कारे पाली का तीनों का ही जन्म हुआ है सरकार हो, संसद हो, हमारी अदालते हो ये तीनों एक तरह से एकी मा संबिधान रुपी माता की संतान है इसलिए कार्य भिन्न होने के बावजूद अगर हम संबिधान की भावना को देखें तो वाद विवाद के लिए एक दूसरे से होड के लिए कोई गुंजाइस्त नहीं रहती एक मा की संतान की तरह ही तीनों को मा भारती की सेवा कर रही है तीनों को मिलकर 21 सदी में भारत को नई उचाई पर ले जाना है मुझे उमीद है कि इस कांफरंस में जो मन्तन होगा उससे देश के लिए लीगल रिफॉर्म्स का अमरूत जरूर निकलेगा आप सबसे मेरा आगरह हैं कि समय निकाल करके स्टेश अफुनिटी और उसका पूरे परिशर में जो विस्तार और विकास हुआ है उसको आप जुरूर देखें देश बहुत तेजी से आगे बढ़ने के लिए तयार है आपके पास जो भी जिम्मेवारी हैं उसको आप बखुबी निभाएं यही मेरी आपको शुब कामना हैं बहुत बद धन्यवाद